उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी खैरियत से होंगे। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे मेजर लीग बेसबॉल के बारे में, जो कि मैच होने वाला है CHC vs CR के दरमियान। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको डिटेल में जानकारी देने की कोशिश करेंगे। और दोस्तों अगर आप हमारा संडे गिव अवे जीतना चाहते हो तो बस एक दिन बचा है। संडे के दिन दोस्तों हम फाइव विनर्स को सिलेक्ट करेंगे, जिनको दोस्तों मिलेगा हमारी तरफ से पेटीएम कैश। दोस्तों अगर आप भी हमारा गिव अवे जीतना चाहते हो तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तभी आप दोस्तों एलिजिबल हो जाओगे गिव अवे जीतने के लिए। और दोस्तों वीडियो को लाइक करना पड़ेगा और साथ ही साथ दोस्तों एक प्यारा सा कमेंट करना पड़ेगा। और दोस्तों अगर आप इस मैच के फाइनल टीम्स पाना चाहते हो लाइनअप्स निकलने के बाद वन हेड टू हेड और दो से ज़्यादा ग्रैंड लीग टीम्स दोस्तों आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे। टेलीग्राम की लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। प्यारे दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन करना हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसकी लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां पर आपको दोस्तों हर मैच के फाइनल टीम्स और साथ ही साथ दोस्तों हर ऑफर के बारे में सबसे पहले अपडेट मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों अब हम अपने इस वीडियो को शुरू करेंगे। सबसे पहले मैं दोस्तों आपको बताना चाहूंगा दोनों टीम्स की परफॉर्मेंस और पॉइंट टेबल के हवाले से जानकारी दूंगा। सीआर की टीम पॉइंट टेबल में दोस्तों इलेवंथ नंबर पर है, वही सीएचसी की टीम पॉइंट टेबल में दोस्तों चौथे नंबर पर है। दूसरी बात दोस्तों अगर हम हेड टू हेड मैच की बात करेंगे तो last five head to head match में सीएचसी ने तीन मैच जीते हैं और दोस्तों सीआर ने सिर्फ दो मैच जीते हैं। और दोस्तों अगर हम बात करेंगे लास्ट फाइव मैच की तो लास्ट फाइव मैच में सीआर ने दो मैच जीते हैं और दोस्तों सीएचसी ने चार मैच वन किए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आप इस मैच में दोस्तों हेड टू हेड खेलना चाहते हो तो सीएचसी की टीम दोस्तों सीएचसी के प्लेयर आपको ज़्यादा लेने पड़ेंगे। और आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दूं दोस्तों, ये मैच इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। इस मैच में दोस्तों आप अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब हम आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे डिटेल में। मेरे प्यारे दोस्तों शुरुआत करेंगे हम यहां पर पिचर ऑप्शन से। पिचर ऑप्शन में दोस्तों आपको दो ऑप्शन खेलते हुए नजर आ जाएंगे। याद रखना दोस्तों, दो जो भी दो ऑप्शन यहां पर मैं आपको बताऊंगा बस वही खेलेंगे, बाकी किसी भी ऑप्शन के साथ आपको नहीं जाना है। जे एरिटिया की अगर बात करेंगे फोर्टी परसेंट लोगों ने इसको लिया है, लेकिन दोस्तों ये बिल्कुल भी नहीं खेलेगा। एल कैस्टेलियो नहीं खेलेगा, टी मैथली नहीं खेलेगा, इनको ज़्यादा परसेंट लोगों ने पिकअप किया है। टी विलियम्स नहीं खेलेगा, किसी भी प्लेयर के साथ नहीं जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको ए एल जोलिया आपको खेलते हुए कंफर्मली नजर आ जाएंगे। सिर्फ छह परसेंट लोगों ने इसको लिया है, सिर्फ एक मैच अभी तक खेल चुका है और एक मैच में दोस्तों इसने 23 पॉइंट्स का स्कोर किया था। और लास्ट मैच की बात करेंगे, यही इसका लास्ट मैच था, 23 इसका हाई स्कोर है, 10 प्लस इसकी बैटिंग एवरेज है। याद रखना दोस्तों ये प्लेयर कैप्टनसी के काबिल है ग्रैंड लीग में और वाइस कैप्टन भी रहेगा। आ, अच्छा, अगर आप चाहो तो इसके साथ जा सकते हो। दूसरी बात अगर सीआर की बात करेंगे तो यहाँ पर वी गुर्टीज दोस्तों आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। काफ़ी अच्छा प्लेयर है दोस्तों, सिर्फ साढ़े छः क्रेडिट में आपको आ, मिलेगा और ये अपना पहला मैच खेलेगा। याद रखना दोस्तों ये फर्स्ट मैच खेलेगा। इसके साथ बहुत सारे कम लोग जाएंगे, जीरो परसेंट लोग तकरीबन इसको कैप्टन बनाएंगे, लेकिन अभी लोगों को पता नहीं है कि ये खेलेगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, जब ये लाइनअप में आएगा तकरीबन इसको दो से तीन परसेंट लोग कैप्टन बनाएंगे, तो आपके लिए बेनिफिट रहेगा अगर आप ग्रैंड लीग में इसको ट्राई करोगे तो काफ़ी अच्छा प्लेयर है। बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर कैचर ऑप्शन की। कैचर में दोस्तों इन दो ऑप्शंस के खेलने के ज़्यादा चांसेस है, आप चाहो तो चेंज कर सकते हो। दोनों प्लेयर्स का हाई स्कोर 28 Dream11 पॉइंट्स है। और आपके लिए बेस्ट ऑप्शन की बात करूं तो डब्ल्यू कैंट्रेस दोस्तों आपके लिए बेस्ट रहेंगे अगर आप हेड टू हेड स्मॉल लीग खेलना चाहते हो। वही दोस्तों ग्रैंड लीग में आप दोनों को ट्राई कर सकते हो क्योंकि दोनों प्लेयर्स काफ़ी अच्छे हैं। इसके बावजूद अगर नीचे वाले प्लेयर्स की बात करेंगे, मुझे नहीं लगता दोस्तों इनमें से कोई खेलेगा। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर हम आउटफील्डर डिपार्टमेंट की। याद रखना दोस्तों इस मैच में आपको आउटफील्डर्स में ही सबसे बेस्ट प्लेयर्स देखने को मिलेंगे और यहां पर इनफील्डर में आपको उतने अच्छे प्लेयर्स देखने को नहीं मिलेंगे। इनफील्डर की अगर हम बात करेंगे तो जे बेस यहां पर आपको देखने को मिलेगा, एक एवरेज अच्छा खासा प्लेयर है दोस्तों। अगर आप चाहो तो मेरे अंदाज से हेड टू हेड में ये कैप्टनसी के काबिल है, आप इसको हेड टू हेड में कैप्टन बना सकते हो क्योंकि दोस्तों ये लगातार दोस्तों ड्रीम टीम में आ रहा है और 29 Dream11 पॉइंट्स इसका हाई स्कोर है, तो काफ़ी अच्छा प्लेयर है। 15 प्लस बैटिंग एवरेज है। के ब्रंट के साथ जा सकते हो, 28 इसका हाई स्कोर है। ए रेजो के साथ जा सकते हो, 36 इसका हाई स्कोर है। इसकी भी दोस्तों बैटिंग एवरेज 15 प्लस अप टू 20 है, तो काफ़ी अच्छा प्लेयर है। इस सुरेश की बात करेंगे तो ये एक दोस्तों ग्रैंड लीग वाला प्लेयर है, सिर्फ 22 इसका हाई स्कोर है और सिर्फ 22% लोगों ने ही इसको लिया है। बेलिंडो को अगर खिलाया गया ये भी सिर्फ ग्रैंड लीग में काम करेगा। इसके बावजूद यहाँ पर जो नीचे वाले प्लेयर्स है जे वोटो, अगर ये खेलेंगे भी तो सिर्फ आपको ज़्यादा से ज़्यादा पाँच या दस पॉइंट दे सकते हैं अगर एवरेज के हिसाब से देखा जाए, ये उतने अच्छे प्लेयर्स है नहीं। यहाँ पर सबसे बेस्ट और सबसे टॉप क्लास प्लेयर्स दोस्तों आउट फील्ड डिपार्टमेंट में आपको देखने को मिलेंगे और यहाँ पर दोस्तों एक से बढ़कर एक प्लेयर आपको देखने को मिलेगा और यहीं पर दोस्तों आपको कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन सबसे ज़्यादा देखने को मिल जाएंगे। लेकिन इसको डिस्कस करने से पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल की घंटी को भी दबा दे लेटेस्ट Dream11 के वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको अगर इस मैच के फाइनल टीम्स चाहिए तो आप हमसे हमारी टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन हो सकते हो। छः मिनट पहले तकरीबन आपको टीम्स मिल जाएंगे। तो दोस्तों जे विंकर की बात करेंगे, अगर आप चाहो तो हेड टू हेड में इसको भी कैप्टन ट्राई कर सकते हो। 47 Dream11 पॉइंट्स इसका हाई स्कोर है, batting average 15 plus up to 20 है, बढ़िया प्लेयर है। टीन इकॉन की बात करेंगे, 36 इसका हाई स्कोर है, एक बेहतरीन प्लेयर है दोस्तों, रेगुलर परफॉर्मेंस दिखा रहा है।
और इसके बावजूद अगर हम बात करेंगे जे पीटरसन की, तो जे पीटरसन एक अच्छा खासा ऑप्शन है, 45 ड्रीम 11 पॉइंट्स इसका हाई स्कोर है। एन कैस्टेलियो की बात करेंगे 32 इसका हाई स्कोर है। जे मेल्सनिक की बात करेंगे 42 इसका हाई स्कोर है। याद रखना दोस्तों, अगर आप सिक्स टीम्स के साथ खेलना चाहते हो तो सभी प्लेयर्स को एक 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 टीम में दोस्तों एज ए कैप्टन ट्राई कर लेना। एन कैस्टेलियो की बात करेंगे दोस्तों, ये बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है। 2020 के जो बेसबॉल लीग्स थे वहाँ पर इसने धूम मचाई और ये पिछले साल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा चुका है। Twenty plus up to twenty five इसकी बैटिंग एवरेज है। अगर मैं आपको सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश करूं, जे हैवर्ड और इसके बाद जितने भी नीचे प्लेयर्स हैं ये उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। तो दोस्तों आप चाहो तो अपने हिसाब से किसी दूसरे प्लेयर को पिकअप कर सकते हो। याद रखना दोस्तों, अगर आप तीन टीम्स के साथ खेलना चाहते हो तो एक कैप्टन यहाँ से दोस्तों याद रखना इस मैच में दोनों कैप्टन यहाँ पर इन फील्डर सॉरी दोस्तों आउटफील्डर डिपार्टमेंट में आ, मतलब ट्राई कर लेना। सिर्फ एक कैप्टन दोस्तों यहाँ पर आपको पिचर में लेना पड़ेगा। और अगर आप तीन टीम्स के साथ खेलना चाहते हो तो ये फार्मूला आपके लिए बेहतरीन है। अगर आप दोस्तों सिक्स टीम्स के साथ खेलना चाहते हो तो पाँच प्लेयर्स को यहाँ से कैप्टन ट्राई कर लेना, एक प्लेयर दोस्तों पिचर से ट्राई कर लेना। अगर इलेवन टीम्स के साथ खेलना चाहते हो तो दोस्तों दो आउटफील्ड इन फील्डर और दो दोस्तों यहाँ पर पिचर, बाकी जितने भी बचेंगे दोस्तों उनको यहाँ से ट्राई कर लेना। अगर हो सके तो एक यहाँ से ट्राई कर लेना। तो दोस्तों फिलहाल आप मुझे यहाँ से दीजिए इजाज़त, हम मिलेंगे बहुत जल्द टेलीग्राम पे। जब तक के लिए दोस्तों bye bye, best of luck.